बाबा सावन सिंह जी फरमाते हैं कि मैं उदाहरण देकर समझाता हूँ कि हम आखिर कैसे मूर्ख हैं। सुनो एक कहानी। एक बादशाह शेर के शिकार के लिए जंगल में गया। उसने देखा कि एक बब्बर शेर उसके मुकाबले पर आ रहा है। डर के मारे बादशाह एक पेड़ पर चढ़ गया और एक टहनी पर जाकर बैठ गया। जब होश आया तो नीचे की ओर निगाह मारी तो देखा कि वहीं पर बब्बर शेर खड़ा हुआ है। डर के मारे बादशाह ने विचार किया कि जिस टहनी पर वह बैठा हुआ है वह मजबूत भी है कि नहीं। उसने देखा कि टहनी को एक सफ़ेद और एक काला दो चूहे काट रहे हैं। वह बहुत घबरा गया। सोचने लगा कि अगर नीचे उतरकर भागूं तो वह शेर मुझे खा जाएगा, अगर बैठा रहूं तो चूहे टहनी काट रहे हैं, आखिर में मैं नीचे गिर जाऊंगा। फिर उसने नीचे देखा कि अगर नीचे वह गिर गया तो वहाँ की जगह पक्की है या फिर कच्ची, कोई वहाँ पर खाई वगैरह तो नहीं है। जब उसने नीचे देखा तो पाया कि वहाँ पर एक बड़ा भारी अजगर मुंह खोले बैठा है कि यह गिरे और वह इसे खा जाए। बादशाह बहुत परेशान हुआ कि किसी तरह छुटकारा नहीं है, ना बैठे रहने में ना नीचे उतरकर भागने में। गर्मी का मौसम था, उसके ऊपर शहद का छत्ता लगा हुआ था। वह यह सोच ही रहा था कि किसी तरह मुझे बस यहाँ से छुटकारा मिल जाए कि ऊपर से शहद की बूंद बूंद पिघलकर गिरने लगी और वह शहद को चाटने लग गया। शहद के आनंद में बादशाह कुछ ऐसा मस्त हो गया कि उसे न शेर का डर रहा, न अजगर का और न ही चूहों का ख्याल रहा। अब इस कहानी में ये बादशाह आखिर है कौन? वह बादशाह और कोई नहीं, हम हैं। शेर जो है वह काल है जो हमारी ओर देख रहा है। काल या फिर धर्मराज के दूत मिनट मिनट का हिसाब कर रहे हैं कि हमारे कितने दिन, कितने घंटे और कितने मिनट बाकी हैं। काला और सफ़ेद चूहा दिन और रात हैं जो हमारी ज़िंदगी के पेड़ को काट रहे हैं। जो दिन आज चला गया उसे कल नहीं आना है। बाकी रहा अजगर, वह चिता या फिर कब्र है जो मुंह खोले देख रही है कि कब यह आए और कब इसको मैं हड़प करूं। जैसा फरीद साहिब कहते हैं कि फरीदा गोर निमाणी सडू करे निघरिया घरी आऊं, सर पर मैं थे आवना मरणहूं ना डरिया हूं। कब्र कहती है कि तुझे जब आना है मेरे पास ही आना है, फिर मरने का क्या डर। हम दुनिया के नशे में इतने बेखौफ हुए बैठे हैं कि इतनी खौफनाक चीज़ों में बंधे हुए भी नहीं डरते, बल्कि कहते हैं एक जग मिठा अगला किन डिठा। इस साखी से हमें यह सीख मिलती है कि दुनिया के मोह माया में ना फंसकर हमें हमेशा अपने अंत समय और जीवन के वास्तविक उद्देश्य का ध्यान रखना चाहिए।
यह साखी हजूर जी महाराज बाबा सावन सिंह जी द्वारा लिखित पुस्तक परमार्थी साखिया से ली गई है। आप चाहें तो उस पुस्तक में इस साखी और इस तरह की और साखियों को पढ़ सकते हैं। यह वीडियो आपको कैसी लगी, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। कल एक बार फिर से लौटेंगे एक नई साखी के साथ। परमपिता परमात्मा आप सब पर अपना आशीर्वाद बनाए रखे।